Hello students, welcome back to again teaching temple. Friends, आज हम देखेंगे future indefinite tense का Affirmative Sentence. जैसे कि पिछले video में यानी कि प्रेजेंट का मतलब चारों पार्ट्स और फ्यूचर पास्ट का चारों पार्ट्स आप बहुत ईजिली तरीके से देखे थे। आज इसी का future indefinite tense का Affirmative Sentence के बारे में आपको बहुत ही डिटेल जानकारी देंगे। तो चलिए देखते हैं। सो let get started. यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स यानी कि future indefinite tense, यानी future indefinite tense कहते किस, इसकी पहचान क्या होती है। तो इसको पहचान ये देखेंगे कि यानी कि जिन वाक्यों के अंत में गा, गी, गे आते हैं वे हमारा क्या होता है, future indefinite tense के वाक्य कहलाते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे Affirmative Sentence यानी कि सकारात्मक वाक्य। तो यहाँ पर देखिए स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर को आप देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से देखिए, आप इस स्ट्रक्चर को आप याद कर लेंगे तो बहुत ही ईजिली तरीके से आप future indefinite tense का सारा सेंटेंस बहुत ही अच्छी तरीके से आप बना लेंगे। तो हमारा स्ट्रक्चर क्या है कि सबसे पहले सेंटेंस को बनाते सबसे सबसे पहले हम सब्जेक्ट को रखते हैं, फिर उसके बाद will shall verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। बस बहुत ही सिंपल है, आपको बहुत अच्छी तरीके से में समझ में आ जाएगा। देखिए इसमें रूल हम आपको बताएंगे। यहाँ पर देखेंगे आई और वी, यानी आई और वी के साथ हम शैल का यूज करते हैं, ओके। और यहाँ पर देखेंगे ही, सी, it, you, we और दे, यानी इनके साथ हम विल का यूज करेंगे, ओके। और इसमें हमेशा हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि यानी कि आई और वी के साथ हम शैल का यूज करेंगे और he, she, it, you, we, they यानी सभी सब्जेक्ट और अदर यानी कि कोई भी नेम हो उसके साथ हम ऐसा हम विल का यूज करेंगे। तो चलिए देखते हैं सेंटेंस को देखते हैं, बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि यानी future indefinite tense का Affirmative Sentence बनाते कैसे हैं, ठीक है। तो सेंटेंस हमारा क्या है, मैं एक पुस्तक लिखूंगा, यानी लिखूंगा यानी फ्यूचर में है, लिखूंगा। आपको बताए हैं कि इसकी पहचान ही यही होती है कि लास्ट में आपको गा, गी, गे आते हैं तो वे हमारे क्या होते हैं, future indefinite tense होते हैं। तो इस इस सेंटेंस को आप बिल्कुल अच्छी तरह से पहले तो पहचानेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं एक पुस्तक लिखूंगा, गा आ गया है यानी future indefinite tense का वाक्य है। तो देखिए आई मैं है तो मैं के लिए आई लगाएंगे। आपको बताएं आई और वी के साथ शैल का यूज करेंगे। तो देखिए शैल हो गया, आई शैल। राइट मीन्स क्या होता है, लिखना होता है, राइट अ बुक, ठीक है। इसमें इसमें I N G नहीं रहना, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रहेगा और उसके बाद हम ऑब्जेक्ट को रख देंगे। ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, एक पुस्तक यानी कि अ बुक, यानी I shall write a book. Next is our sentence, हम बाजार जाएंगे।
हम बाजार जाएंगे। यहाँ पर देखेंगे हम बाजार जाएंगे, यानी कि यहाँ पर वी, वी के साथ हम शैल का यूज करेंगे, यानी कि ओनली आपको आई और वी के साथ शैल का यूज करेंगे, यानी कि we shall go to market. Go means जाना होता है, फर्स्ट फॉर्म है, टू मार्केट यानी object to market. We shall go to market. Next is our sentence, वह कल दिल्ली से वापस आएगा। तो वह कल दिल्ली से वापस आएगा, गा आ गया, यानी कि future indefinite tense का वाक्य है। तो ये देखिए वह, वह के लिए ही का यूज कर दिए, ही, फिर विल, यानी कि he she it you will they के साथ हम विल का यूज करेंगे। तो यहाँ पर ही है, ही के साथ विल का यूज करेंगे। Come back from Delhi tomorrow, ठीक है, वापस आएंगे फ्रॉम से दिल्ली टुमारो, यानी कि आ, कल के लिए टुमारो का यूज करते हैं और आने वाले कल के लिए यस्टरडे का यूज करते हैं। तो he will come back from Delhi tomorrow. Next is our sentence, वे उसकी सहायता करेंगे। वे उसकी सहायता करेंगे, तो देखिए यहाँ पर दे हो जाएगा, दे विल हेल्प हिम। बहुत ही सिंपल है, बस सिर्फ आई और वी के साथ हम शैल का यूज करेंगे और he she it you we they यानी कि सभी सब्जेक्ट के साथ हमेशा हम विल का यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे यानी कि दे, दे मीन्स होता है दे विल हेल्प हिम, यानी उसकी, यानी they will help him. Next is our sentence, मैं तुम्हारे साथ वाराणसी जाऊंगा। तो मैं के लिए आई का यूज करेंगे, आई के साथ शैल का यूज, तो बताएं आई वी के साथ शैल का यूज होगा। आई शैल गो मीन्स जाना होता है, गो टू वाराणसी यानी वा, वाराणसी जाएगा, विथ यू यानी तुम्हारे साथ। I shall go to Varanasi with you. So friends आज के लिए बस इतना ही। आई होप आज का वीडियो आपको काफ़ी समझ में आया होगा कि यानी कि आई और वी के साथ हम शैल का यूज करेंगे और he she it you we they के साथ हम विल का यूज करेंगे और वर्ब में हमेशा हम फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करेंगे और फिर उसके बाद हम ऑब्जेक्ट लगा देंगे। जैसे इस स्ट्रक्चर को आप देखें, सब्जेक्ट विल शैल वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक share सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। फ्रेंड्स तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।